नॉलेजफुल माना गणेश, है ना। दुनिया में भी गणेश को कैसा दिखाते हैं? एक तो शिव की संतान के रूप में दिखाते हैं और दूसरा इम्परफेक्ट बॉडी और परफेक्ट बुद्धि, है ना। बॉडी इम्परफेक्ट है लेकिन बुद्धि परफेक्ट है। और गणेश को कैसा दिखाते हैं कि उसका पुराना सर काट दिया था और नया सर लगा दिया था, और वो भी स्वयं भगवान ने किया। तो बाबा हमें कहते हैं हमारी भी बाबा ने बुद्धि बदल दी, आसुरी बुद्धि को हटाकर हमें कैसा बना दिया, मास्टर त्रिकालदर्शी, मास्टर त्रिलोकीनाथ। तो बाबा कहते हैं मेरे तुम मेरे नॉलेजफुल बच्चे हो। और गणेश को कहते हैं विघ्न विनाशक। तो बाबा कहते तुम मेरे विघ्न विनाशक बच्चे हो। विघ्न विनाशक हैं, हाँ, कि विघ्नों से दूर भागने वाले बच्चे हैं, या विघ्न ना आए उसके लिए प्रे करने वाले बच्चे हैं। क्योंकि दुनिया में तो यही रीत चलती है कि विघ्नों से भागना और भगवान को प्रे करना कि विघ्न ना आए। लेकिन बाबा कहते हैं विघ्न के साथ रिलेशनशिप, बुद्धिवान बच्चों की, नॉलेजफुल बच्चों की विघ्न के साथ जो रिलेशनशिप है वो बदल जाती है, है ना। अज्ञानी की जो रिलेशनशिप होती है विघ्न के साथ, वो विघ्न को पसंद नहीं करता, वो विघ्न से दूर भागता है, भगवान के हाथ जोड़ता है कि कोई विघ्न ना आ जाए। लेकिन ज्ञानी के लिए बाबा ने विघ्न के लिए बहुत सुंदर शब्द यूज़ किए हैं। बाबा कहते विघ्न लगन को बढ़ाने का साधन है। विघ्न क्या है? लगन को बढ़ाने का साधन है। और बाबा कहते तूफान तोहफा है। बाबा ने इतनी सुंदर सुंदर बातें हमें, ये ज्ञान की बातें हैं कि तूफान तोहफा है और विघ्न लगन को बढ़ाने का साधन है। लेकिन ज्ञान स्वरूप होकर बैठेंगे तो उस दृष्टि से देखेंगे, है ना। किसी भी बात की सत्यता को देखने के लिए दृष्टि चाहिए, वृत्ति चाहिए। अगर हम नॉलेजफुल होकर बैठेंगे, इस बात को बुद्धि में बिठा कर बैठेंगे कि विघ्न जो है वो लगन का साधन है और विघ्न जो है वो तोहफा है, तूफान तोहफा लेकर आता है। तो जब इसको समझ कर बैठेंगे तो तोहफे को देख सकेंगे, नहीं तो तूफान तोहफा तो लाया लेकिन हमने उसे मिस कर दिया, है ना। हर तूफान तोहफा लाता है लेकिन हम उस तोहफे को मिस कर देते हैं अगर हम उसे देखते नहीं, अगर हमारी वृत्ति वैसी नहीं। अगर हम यही समझे तूफान क्यों आया, क्यों आया, क्यों आया, तो फिर उस तोहफे को नहीं देख सकेंगे जो लाया है, है ना। देखो, एक माता की एक बार ट्रांसफ़र हो गई, तो अकेली माता कभी बाहर नहीं निकली थी, है ना। तो जब ट्रांसफ़र हो गई तो मुझे कहती ट्रांसफ़र हो गई तो मुझे तो बहुत घबराहट होती है। तो उस समय हमने कहा आप कभी बाहर नहीं निकले, आपको अकेले सरवाइव करना नहीं आता। कितनी अच्छी बात है ना, बाबा ने मौका दिया है ना। तो अभी जाएंगे बाहर, अकेले रहेंगे। ऐसे तो नौकरी करती थी लेकिन ट्रांसफ़र हुई तो जैसे नौकरी भी करती थी तो यहाँ लौकिक परिवार के बीच रहती थी, अभी बाहर रही तो क्या सब कुछ सीखना पड़ता है ना, अकेले रहते हैं तो। तो क्या होता है, शक्ति बढ़ती है, अनुभव बढ़ता है, समझ बढ़ती है और साथ-साथ एक नामी बनने का भी वायुमंडल बनता है। तो क्योंकि ज्ञानी आत्मा है और क्योंकि बाबा की श्रीमत को हाँ जी करके चली, तो जब बाहर रही तो बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ समझा, बहुत अनुभवी भी बनी। लेकिन अगर वही आत्मा यही सोचती रहे बाहर रह के क्यों हो गया, क्यों हो गया, बाबा ने साथ नहीं दिया, तो आप सोचो ड्रामा में जो तोहफा है वो कैसे मिलेगा। तो इसलिए बाबा कहते हैं कोई भी बात जो अनफेवरेबल लगती है, विघ्न किसे कहते हैं हम दुनिया में, जो हमें अनफेवरेबल लगता है, लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो बाबा कहते हैं क्यों नहीं कहना, क्योंकि अभी तुम ड्रामा के भी नॉलेजफुल हो, तुम बाबा के भी नॉलेजफुल हो। जिसको मालूम है बाबा साथी है, ड्रामा कल्याणकारी है, वो कभी भी क्यों नहीं कहेगा। बाबा कहते क्यों कहने वाला त्रेता युग की क्यों में आ जाएगा।
है ना। <laughs> तो इसीलिए चंद्रवंशी की क्यों में आ जाएंगे अगर क्यों कहा। तो जब हम ज्ञानी होते हैं तो हमारी सबसे पहली निशानी क्या होती है? हमारा तूफान के साथ संबंध बदल जाता है। तूफान को हम तोहफे की तरह देखते हैं। भक्ति में और ज्ञान में ये बहुत बड़ा अंतर है। भक्ति में विघ्न विनाशक भगवान को कहते हैं और ज्ञान में भगवान हमें विघ्न विनाशक बनाते हैं, है ना। और सबसे पहले बाबा तो विघ्नों के प्रति ही हमारी वृत्ति बदल देते हैं कि विघ्न विघ्न नहीं है, विघ्न तो लगन का साधन है। मुझे एक बात बताओ, देखो जो अज्ञानी होता है ना, जिसको ज्ञान की धारणा नहीं है, जैसे ही विघ्न आएगा वो क्या पूछेगा, ऐसा क्यों हो गया, मेरे श्रीमत की पालना में क्या कमी थी जो ऐसा हो गया, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो गया। इसका मतलब ज्ञान समझ में नहीं आया। और अगर ज्ञानी होगा तो जैसे ही है ना कोई विघ्न आया तो क्या करेगा, सबसे पहले मुरली एक टाइम की जगह चार टाइम शुरू हो जाएगी, है ना। योग जो है वो एक घंटे की जगह छः घंटा शुरू हो जाएगा, आठ घंटा शुरू हो जाएगा, क्योंकि उसको समझ आ गया है कि अभी जो भी बात आई है उसको भी पार करने के लिए मुझे अब शक्ति चाहिए, है ना। तो जो जो ज्ञानी आत्मा है वो जैसे ही विघ्न बढ़ता है ना, उसका पुरुषार्थ कई गुना बढ़ता है। जितना विघ्न उतनी लगन, ये ज्ञानी की निशानी है। और जो विघ्न आते ही क्यों क्यों करे वो है अज्ञानी की निशानी। और फिर क्या होता, विघ्न आया क्यों क्यों किया और फिर पुरुषार्थ ही छोड़ देते हैं, है ना। कहते हैं मेरा इसमें भी दिल नहीं लगता, उसमें भी दिल नहीं लगता। तो क्यों नहीं लगता? क्योंकि ऐसा हो गया। अच्छा, ऐसा नहीं होना था क्या? हाँ, कलयुग अंत में तुम्हारे कोई कर्मों के हिसाब किताब नहीं है क्या? कुछ भी सामने नहीं आएगा क्या? लेकिन विघ्न लगन का साधन बनने की बजाय विघ्न विघ्न कब बन जाता है? जब हम ज्ञान स्वरूप होकर नहीं चलते। तो सबसे पहले तो विघ्नों का ज्ञान भी याद रखना है कि विघ्न तोहफा है, विघ्न लगन बढ़ाने का साधन है। अभी देखो पीछे एक बहन मुझे कह रही थी कि मेरे से एक गलती हो गई, अभी क्लास में नहीं आ रही थी बहुत दिनों से। तो मैंने पूछा आप क्लास में क्यों नहीं आ रहे हो, दिख नहीं रहे हो? तो मुझे कहती है मेरे से एक गलती हो गई तो मैं गिल्ट में चली गई, तो मैंने क्लास बंद कर दी। तो मैंने कहा अच्छा पश्चाताप कर रहे हो आप <laughs> है ना, कि एक तरफ तो गलती हो गई, ऊपर से उस गलती के कारण पुरुषार्थ भी रोक दिया। तो इसका मतलब तो समझ ही नहीं आया है कि माया क्या करती है, है ना। माया देखो कैसे बुद्धि को पकड़ती है। दुनिया में भी क्या है, गिल्ट, गिल्ट को समझते हैं कि ये पश्चाताप है, लेकिन बाबा कहते हैं कोई विघ्न आया लगन को बढ़ाओ, कोई गलती हो गई तो बार बार और ही फास्ट पुरुषार्थ करो ना, ताकि वो गलती का भी दाग मिट जाए। जब गलती हो जाती है, जब कोई रेड मार्क पड़ जाता है, तो और लाल पेन यूज़ करते हैं कि इरेजर यूज़ करते हैं, है ना। तो पहले तो पेन यूज़ करेंगे कि इरेजर यूज़ करेंगे? इरेजर यूज़ करेंगे ना। तो बाबा कहते हैं जब गलती हो गई तो ये जो बाबा ने हमें विधि बताई है, है ना, ज्ञान की, याद की, सेवा की, उसको हमें बढ़ाना है, ना कि उस गलती को लेके बैठ जाना है। तो बाबा कहते हैं ज्ञानी और अज्ञानी में कितना अंतर होता है। तो बाबा हमें ये चीज़ समझाते हैं आज कि जो नॉलेजफुल आत्मा है वो विघ्न को देख के घबराएगी नहीं, उसके लिए विघ्न तो और ही तीव्र पुरुषार्थ का साधन बनेंगे। विघ्न विघ्न कब बनता है? जब नॉलेजफुल नहीं है और विघ्न के कारण रुक गए, पीछे हट गए, तो उसको कहेंगे ये विघ्न आ गया। लेकिन अगर ज्ञानी है और विघ्न को लगन का साधन बनाया तो वही आत्मा उस विघ्न के आधार से बहुत लगन में रहेगी। और दूसरा, उस तूफान के तोहफे को देखेगी। जब भी कोई विपरीत परिस्थिति आती है तभी तो ज्ञान अप्लाई होता है। हाँ देखो, ऐसे चिपक के युगल के साथ मैं नष्टो मोह हूँ, नष्टो मोह होना बहुत इजी है, है ना। युगल के साथ चिपक के बैठो, बच्चों के साथ चिपक के बैठो और मैं नष्टो मोह आत्मा हूँ, मैं नष्टो मोह आत्मा हूँ करना बहुत इजी है, है ना। लेकिन जब दूर होंगे तब तो नष्टो मोह का अभ्यास करेंगे। नष्टो मोह क्या है? नष्टो मोह मतलब ये थोड़ी होता है कि जो पास में उसको हेट करो। नष्टो मोह का मतलब ये नहीं होता जो बगल में आता है, रह, रह रहा है उसको हेट करो, उसको इधर उधर की बातें कहो, है ना, वो नहीं होता है नष्टो मोह। नष्टो मोह होता है जब कोई साथ में है उसके साथ ठीक से रहो, लेकिन बुद्धि से इतनी तैयारी हो कि कल अगर वो दूर भी है तो हमें रिंचक मात्र भी दुख नहीं होता।
है ना। किसी की उपस्थिति से या अनुपस्थिति से मेरे इमोशन में फ़र्क नहीं पड़ता, उसको कहेंगे हम नष्टो मोहा हुए, है ना। और साथ में रहने वा-, कई बार क्या करते हैं, देखो एक माता ने, एक माता कहती है सुबह योग करती हूँ तो युगल गुस्सा होते हैं। तो हमने सोचा कैसे ये, तो मैंने कहा कहाँ योग करते हो? तो कहती वहीं जहाँ वो सोते हैं बेड पे बैठ के योग करती हूँ। तो मैंने कहा कि दूसरे कमरे में योग क्यों नहीं करते? तो कहती दूसरे कमरे में करूँगी तो उनको सकाश कैसे दूंगी? तो वहाँ उसके सिर पे बैठ के है ना उसको सकाश दे रहे चार बजे। तो मैंने कहा वो दूसरे कमरे से भी उतना ही जाता है, सकाश की स्पीड नहीं घटती है। दूसरे कमरे में भी बैठेंगे ना उतना ही सकाश मिलेगा उनको, कोई ऐसी बात नहीं है। <laughs> तो ये क्या है कि आ, ज्ञान कुछ समझ में नहीं आ रहा है, है ना। तो इसलिए बाबा कहते हैं जब नष्टो मोहा हूँ का स्वमान क्या है, कोई आत्मा साथ में है और अच्छा व्यवहार करती है, बुरा करती है, कैसे भी करती है, उससे हमारे अंदर फ़र्क नहीं पड़ता। कोई दूर है पास है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हम योग के बल से, बाबा के बल से हम चलते हैं। तो बाबा हमें कहते हैं जब विघ्न आता है तभी तो ज्ञान अप्लाई होता है ना। हाँ, सहनशीलता, सहनशीलता, हम बहुत सहनशील आत्मा है। देखो एक, एक माता आती थी, उसको जब भी पूछो ना आपका स्वमान क्या, मैं सहनशील आत्मा हूँ, ठीक है। छः साल हो गए ज्ञान में चलते, छः वर्ष के बाद मुझे कहती है आज बहुत ना ऐसे एंग्जाइटी सी हो रही है दीदी। आजकल क्या है, स्ट्रेस व्रेस नहीं बोलते, टेंशन नहीं बोलते, सीधा एंग्जाइटी होती है ना। तो छः वर्ष के बाद कहती है आज ना ऐसे एंग्जाइटी सी हो रही है। तो मैंने कहा क्यों? कहती है आज सांस आ रही है ना। तो मैंने कहा अच्छा, और सांस, सांस आ रही है मतलब? तो कहती है मैं पिछले पच्चीस सालों से सास से अलग रहती हूँ, मैं कभी मिली नहीं हूँ। हमारा पच्चीस वर्षों पहले झगड़ा हो गया था और हम अलग हुए और मैं कभी नहीं मिली, लेकिन अभी ससुर ने शरीर छोड़ दिया और अभी कोई है नहीं, तो सास मेरे पास रहने आ रही है, तो मुझे बहुत एंग्जाइटी हो रही है। तो मैंने कहा सहनशील आत्मा का स्वमान लेते हो आप और सास आ रही है तो <laughs> एंग्जाइटी हो रही है, तो मतलब मैं सहनशील आत्मा हूँ, लेकिन सहनशील आत्मा कह कह कर बाबा को क्या कर रहे हैं कि बाबा मैं सहनशील आत्मा हूँ, कभी मुझे सहने का पेपर ना देना पड़े, है ना। मैं सहनशील आत्मा हूँ, बस मेरे कहने से ही आप सर्टिफिकेट दे देना, कभी पेपर ना देना पड़े सहनशील होने का। तो मैंने कहा आपको छः वर्ष हो गए ज्ञान में, आप सहनशील आत्मा हैं, आप क्यों नहीं सास के साथ तालमेल बिठा के चल सकते? तो कहते मुझे तो सोचने से ही टेंशन हो जाती है, और मुझे लगता है ना पिछले महीने अमृत बेला ठीक से नहीं हो रहा था, इसीलिए विघ्न आ गया मेरे जीवन में, है ना। तो ये क्या है? <laughs> ये क्या है, सारा विघ्न के साथ चक्कर है कि विघ्न आया है तो वो बुरी बात है। लेकिन बाबा कहते हैं तुम जब गुणों शक्तियों को अप्लाई ही नहीं करोगे तो गुण स्वरूप शक्ति स्वरूप बनोगे कैसे, है ना। मैं मैं बहुत मीठा हूँ, मैं बाबा का मीठा बच्चा हूँ, है ना, मैं मधुरता का स्वमान लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन किसी के दो कटु वचनों से परेशान हो जाते हैं, फिर कहते हैं ये बड़ा विघ्न आ गया है। तो आप मधुरता का स्वमान किसके सामने लेते हैं? जो मधुर है उनके सामने। हाँ, जिन जो मधुर है उनके सामने तो कोई ही कड़वा होता होगा। <laughs> तो बाबा हमें कहते हैं ये जो अनुभवी बनाना, सबसे बड़ी अथॉरिटी क्या है? अनुभव की अथॉरिटी। अनुभव की अथॉरिटी जिसके पास नहीं है उसका ज्ञान ऐसे सोडा वाटर है, है ना। अभी अभी ज्ञान का उबाल आ रहा है, अभी अभी कुछ नहीं। तो अनुभव की अथॉरिटी कैसे बनेंगे? जब कोई बातें आएंगी, जब उस ज्ञान को अप्लाई करेंगे, है ना। देखो बाबा का साथ, कहते हैं बाबा के साथ से सर्व संबंध का सुख मिलता है। अब सब संबंधों से घिरे हुए हैं, तब कहते हैं बाबा से सर्व संबंध है, और जहाँ एक से सुख नहीं मिल रहा वहाँ पर कहते हैं बाबा भी अच्छा नहीं लग रहा। तो इसका मतलब ये है थोड़ी है कि हमारे बाबा के साथ सर्व संबंध जोड़े हैं। बाबा के साथ सर्व संबंध तो तब कहेंगे ना जब कोई संबंधी पास नहीं है, तो भी हम उतने ही सुख स्वरूप शांत स्वरूप रह पा रहे हैं, क्योंकि बाबा के साथ मेरे सर्व संबंध हैं। तो ये जो ज्ञान हम लेते हैं, इस ज्ञान को हम टेस्ट कब करेंगे, अप्लाई कब करेंगे? अनुकूल परिस्थितियों में सिर्फ ऐसे ही झूठे स्वमान ले, लेते रहना, <laughs> ये तो कोई ये तो कोई बात नहीं है ना कि हम ज्ञानी हो गए। तो बाबा कहते हैं जब प्रतिकूल परिस्थिति आती है, देखो जैसे एक व्यक्ति है ड्रिल करता है, दुनिया में ड्रिल होती है ना, जैसे आजकल क्या करते हैं ये जो विनाश की ड्रिल कराते हैं ना, अर्थक्वेक की ड्रिल, फायर की ड्रिल ऑफिसेज में भी कराते हैं, लोकेलिटीज़ में भी कराते हैं, कराते हैं कि नहीं, कि फायर की ड्रिल, फायर आएगी तो कैसे भागोगे, है ना, कैसे जाना है, कहाँ बैठना है, कैसे रहना है, या अर्थक्वेक आती है तो कैसे चलना है। अब वो ड्रिल क्यों करा रहे हैं? वो ड्रिल इसलिए करा रहे हैं कि कल वो सिचुएशन आएगी तो उस समय पर हम वो जो ड्रिल करके हमने प्रैक्टिस की है उसको हम अप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम ड्रिल तो कर रहे हैं, रोज़ हम विघ्न विनाशक हैं, हम सहनशील आत्मा हैं, मैं मधुर, मैं मधुरता संपन्न आत्मा हूँ, है ना, मैं नष्ट मोह आत्मा हूँ, मेरे सर्व संबंध बाबा से है, मैं न्यारी और प्यारी आत्मा हूँ। लेकिन साथ साथ क्या सोच रहे हैं, बाबा ये परिस्थिति कभी नहीं आनी चाहिए जब हमें अप्लाई करना पड़े, ठीक है। लेकिन अगर ड्रिल कर रहे हैं और श्रीमत पर कर रहे हैं तो इसका मतलब परिस्थिति तो आएगी ना, और परिस्थिति का तो ज्ञान हमें मिला है ना। बाबा ने कहा है ऐसी सीन आएंगी जहाँ पर हमें अपना ज्ञान, गुण, शक्ति सब अप्लाई करना पड़ेगा। तो बाबा कहते हैं उसकी एप्लीकेशन करेंगे तब तो विघ्न विनाशक बनेंगे। और अगर जैसे ही परिस्थिति आई वहाँ पर कहेंगे अरे बाबा ये क्यों हो गया, वो क्यों हो गया, हमने तो सोचा था हम चार टाइम भोग लगाते हैं तो आ, हमारे जीवन में कभी विघ्न नहीं आएगा, लेकिन तुमने तो सारा भोग खा के कुछ हमें एवज़ा ही नहीं दिया है ना, और <laughs> तुमने तो विघ्न भेज दिया, रोका नहीं। तो इस प्रकार से नहीं चलता। क्यों क्यों करना संशय की निशानी, क्यों क्यों करना माना हमें ज्ञान समझ में नहीं आया। तो बाबा हमें कहते हैं कि नॉलेजफुल आत्मा विघ्न विनाशक होती है। नॉलेजफुल आत्मा विघ्नों से घबराने वाली, विघ्नों में रोने वाली, विघ्नों को अवॉइड करने वाली या विघ्नों का वर्णन करने वाली भी नहीं होती। उसको समझ आता है ये विघ्न आया है मुझे आगे बढ़ाने के लिए, और कोई भी बात नहीं होगी तो हम आगे बढ़ेंगे क्या, है ना। कंफर्ट जोन बहुत कंफर्टेबल होता है लेकिन वहाँ ग्रोथ कभी नहीं होती, है ना। इसीलिए भक्ति में हम कंफर्ट जोन चाहते थे, लेकिन कंफर्ट जोन और ग्रोथ का तो रिश्ता ही उल्टा है। जहाँ कंफर्ट जोन होता है वहाँ ग्रोथ होती ही नहीं है। तो बाबा कहते जो नॉलेजफुल आत्मा है वो विघ्न विनाशक बनते हैं, वो अपने लिए भी विघ्न विनाशक बनते हैं और कोई भी परिस्थिति आ जाए, आसपास की आत्माएं भी अगर विघ्नों के प्रभाव में आ रही हैं तो वो उनके लिए भी विघ्न विनाशक बनते हैं, क्योंकि वो वहाँ भी ज्ञान स्वरूप, गुण स्वरूप, शक्ति स्वरूप रहकर उनको भी उस लगन में उठाते हैं। जैसे दुनिया में क्या करते हैं, किसी के ऊपर कोई विघ्न आया तो दूसरा भी क्या कहता है, वो कहता है मैं बेचारा, वो कहता है हाँ हाँ तुम बेचारे तो हो, इतना किया तुमने लेकिन भगवान ने तुम्हारा साथ नहीं दिया, है ना। तो सामने वाला भी क्या करता है, विघ्न, विघ्न आया तो एक आत्मा तो दुखी है ही, दूसरा भी उसको कहता है हाँ तुम्हारा दुख जायज़ है। लेकिन ज्ञानी आत्मा खुद भी विघ्न विनाशक रहते हैं और दूसरे को भी बताते हैं कि ये विघ्न नहीं है, ये तो लगन का साधन है, ये तो तोहफा है। अगर हम इनसे घबराएंगे तो हमें तोहफा कैसे मिलेगा, है ना। तो ये है, देखो दुनिया में जब, जब अज्ञान काल भी होता है ना, अज्ञान काल में भी ड्रामा कल्याणकारी ही होता है। जब हम ज्ञान में भी नहीं होते ना तो भी ड्रामा कल्याणकारी ही होता है। लेकिन ड्रामा का कल्याण हम अनुभव क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि हम ज्ञानी नहीं होते, है ना। मैं आपको बहुत छोटी सी इसमें, मैं पहले भी बता चुकी हूँ ये बात। एक भाई आता था, तो वो मुझे जब कोर्स करने आया ना तो पहले दिन से कहता, अच्छी पोजीशन में काम करता था, मुझे कहता था दीदी एमबीए नहीं किया ना, एमबीए नहीं किया, सिर्फ इंजीनियर हूँ ना, इसीलिए मेरी प्रमोशन में दिक्कत होती है, मुझे आगे बढ़ने में दिक्कत होती है। तो मैंने उसको कहा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, है ना। तो ऐसे धीरे धीरे बात होती। फिर क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद मुझे कहता है दीदी देखो कुछ साल पहले ना इतना बुरा हुआ मेरे साथ, दो साल मेरी जॉब चली गई, लगी ही नहीं। तो मैंने जैसे ही सुना, मैंने उसको कहा अरे तुम तो कहते हो एमबीए करना था, एमबीए करना था, दो साल जॉब नहीं थी तो एमबीए क्यों नहीं किया? तो कहते दीदी आप समझे नहीं, देखो दो साल ऐसे दो साल में नहीं आए ना, ऐसे एक दिन एक दिन एक दिन करके दो साल आए। <laughs> तो मैं सोचता रहा आज लगेगी जॉब, आज लगेगी जॉब, ऐसे करके दो साल हो गए। जब दो साल ख़त्म हो गए ना तो मैंने सोचा हाँ मैं तो दो साल घर में बैठा था, मैं एमबीए क्यों नहीं किया। तो आप देखो कि मनुष्य क्या है, अज्ञानी क्या है, उसको पता नहीं है ड्रामा कल्याणकारी है, तो वो हर दिन सोचता है मेरे साथ क्या हो गया क्या हो गया, लेकिन उसको ड्रामा में अपॉर्चुनिटी मिली थी, उसको समझ नहीं आया। लेकिन क्या ज्ञानी होकर भी हम वही गलती करते हैं, है ना। देखो मनुष्य का क्या है, अज्ञानी मनुष्य क्या करेगा, कोविड में क्या किया, जब कोविड नहीं था तो कहता था मुझे फैमिली टाइम चाहिए, मुझे एकांत का टाइम चाहिए, और कोविड आया तो कहता था हम घर में फंस गए, हमें अकेला रहना अच्छा नहीं लगता। अगर ज्ञानी भी वही करे, जब सब रहते हैं तो ज्ञानी भी क्या कहता है, एकांत चाहिए, एकांत चाहिए, और एकांत मिल गया तो कहते सब छोड़ के चले गए, अब हम कैसे जिए। <laughs> तो ये तो अज्ञानियों की चाल चलन है। हम तो ड्रामा की सीन में कल्याण देखने वाले बच्चे हैं, हमें तो तीसरा नेत्र मिला हुआ है ना। ये तीसरा नेत्र की एक बहुत बड़ी यूटिलिटी है, ये कल्याण देख सकता है अकल्याण की सीन में। तो बाबा कहते हैं इतना नॉलेजफुल पावरफुल बनो कि विघ्न में जो तोहफा छुपा हुआ है उसको देख सको।
और दूसरी बात बाबा कहते हैं, ज्ञानी आत्मा, नॉलेजफुल आत्मा कभी भी विघ्न रूप नहीं बनेंगे। एक तो विघ्न विनाशक बनेंगे, है ना, दूसरे के विघ्नों में भी उसको भी निकालेंगे, कभी उसको भी विघ्न उसके बढ़ाएंगे नहीं कि अच्छा है या दुख की फीलिंग है या कोई फीलिंग है तो उसको बढ़ाएंगे नहीं, उसको भी अंधेरे से रोशनी में लाएंगे। और दूसरा, कभी किसी के लिए विघ्न रूप ज्ञानी आत्मा नहीं बनते, है ना। आजकल एक फैशन है, कहते हैं हम परीक्षा ले रहे हैं, है ना, आप क्यों परीक्षा ले रहे हैं? <laughs> है ना। कहते हैं एक तो पहले किसी के लिए विघ्न रूप बनेंगे, फिर कहते हैं हम आपकी परीक्षा ले रहे हैं। आप क्यों परीक्षा ले रहे हैं? परीक्षा तो ड्रामा लेगा ना, परीक्षा तो बाबा लेगा। आप जानबूझकर किसी की परीक्षा क्यों बन रहे हैं? बाबा हमें यहाँ तक कहते हैं, अगर आपको किसी का संस्कार मालूम चल चुका है कि इस बात से इनको तकलीफ होती है, या वो अपनी मर्यादा की बात नहीं है, जैसे आपकी मर्यादा में किसी को तकलीफ होती है वो आपकी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मान लो आपके कुछ कहने से, आपके किसी कर्म से दूसरे को तकलीफ होती है या दूसरे को दुख मिलता है, तो बाबा कहते वो भी मत दो, है ना। मान लो आप राइट बात ही कहते हो, लेकिन उस राइट बात से अगर दूसरे को दुख मिलता है तो हमें उसके संस्कारों के भी नॉलेजफुल होकर चलना है। ऐसे नहीं मैं तो राइट बात कह रहा हूँ तो फिर उसके उसमें वो दुखी भी होते हैं तो हम दुखी करेंगे, नहीं, आप अपने लिए राइट करो, उसमें कोई दुखी होता है वो आपकी जिम्मेवारी नहीं है। लेकिन जब आप उसके लिए कुछ कर रहे हो, उसको कह रहे हो, उसके प्रति कर रहे हो और उससे उसको दुख हो रहा है, तो उसके भी संस्कारों को देख कर चलो, क्योंकि किसी को दुख दे के तो हम राइट नहीं बना सकते ना, तो उसके संस्कारों के हिसाब से चलना है। किसी को हमें, जब हमें मालूम है कि इस बात से इनको तकलीफ़ या पीड़ा पहुंचती है, तो हमें वो भी उनके प्रति नहीं करना है। हम अपनी मर्यादा पर चलें, हम बने। तो बाबा हमें कहते हैं हम किसी के लिए विघ्न रूप ना बने, है ना। और वैसे भी दुनिया में किसी को परिवर्तन करने का सबसे इजी और एकमात्र तरीका है अपने स्वमान में, अपनी स्वस्थिति में रहकर अपने श्रेष्ठ कर्म करते रहना। जब हम वो करते हैं तो जिसको प्रेरणा लेनी होती है वो ले लेता है और बन जाता है। तो बाबा कहते हैं इस प्रकार से हमें चलना है। तो हम किसी के लिए विघ्न रूप नहीं बनते, हम किसी की परीक्षा लेने नहीं जाते, हम किसी के लिए ऐसा कोई कर्म नहीं करते जिससे उसके को कष्ट हो या दुख हो या पीड़ा हो। तो बाबा कहते ये ज्ञानी की निशानी नहीं है। और दूसरा, हम विघ्न विनाशक बनते हैं। और फिर आज बाबा कहते सत्यता की सभ्यता, है ना। सत्यता हमेशा सभ्यता के साथ होती। बाबा ने हमें बताया है, क्रोध के साथ सत्य बोलते हैं तो भी वो सत्य नहीं रहता, है ना। अगर जैसे दुनिया में तो कहते हैं ना, सच चीख चीख के बोलो, लेकिन बाबा कहते हैं नहीं, सच कभी चीख चीख के नहीं बोला जाता, है ना। सच को हम लोग सत्य ज्ञान सुनाते, कैसे सुनाते? बहुत सभ्यता से सुनाते। बाबा हमें मुरली में कहते हैं आर्ग्यूमेंट नहीं करना, कहते हैं ना बाबा, डिस्कस नहीं करना। डिस्कस मतलब बाबा कहते हैं आर्ग्यूमेंट नहीं करना, किसी के साथ हमें वाद विवाद नहीं करना, हमें किसी के साथ शास्त्रार्थ नहीं करना, वो एक पॉइंट फेंके हम एक पॉइंट फेंके, ये सब हम नहीं करते। तो बाबा हमें कहते हैं सत्यता में बहुत सभ्यता होती है, सिर्फ वाणी की नहीं, दृष्टि की सभ्यता, वृत्ति की सभ्यता, है ना। हमारी दृष्टि भी असभ्य नहीं होती, हमारी दृष्टि भी भ्रिकुटी के बीच बैठी आत्मा के सिवाय कुछ नहीं देखती। हमारी वृत्ति में भी कल्याण और शुभ भावना के सिवाय कुछ नहीं होता। हमारे बोल कभी इधर उधर के नहीं होते, हमारे बोल सभ्यता अनुसार होंगे। कोई कैसा भी बोले, कैसा भी करे, सत्यता वाले की सभ्यता खंडित नहीं होनी चाहिए। अगर हमारी सभ्यता खंडित हो रही है, इसका मतलब हमारे में सत्यता की कमी है। सत्यता पवित्रता एक ही चीज़ है, है ना। तो जहाँ प्योरिटी की कमी है, जहाँ धारणा की कमी है, वहीं पर ही असभ्यता होती है। चाहे वो बोलचाल की असभ्यता हो, चाल चलन की असभ्यता हो, है ना, खान पान की असभ्यता हो, या संबंध संपर्क में आते असभ्यता हो, सोने उठने की मर्यादा नहीं है, किसी भी चीज़ में असभ्यता है, तो इसका मतलब सत्यता की कमी है। अगर सत्यता है, पवित्रता है, तो सभ्यता ज़रूर होगी, और सभ्यता सबको आकर्षित करती है। आप अगर आप सत्यता को नहीं पहचानते, लेकिन सभ्यता दिखाई देती है। किसी आत्मा की वाणी सुनते हैं, किसी आत्मा के कर्म देखते हैं, उसकी चाल चलन देखते हैं, तो आत्मा को फील होता है कि इनके अंदर कुछ ऐसा है जो मेरे पास नहीं है। तो बाबा कहते हैं वो जो सत्यता की, सभ्यता की श्रेष्ठता है, उसको अपनी चाल चलन में धारण करो। जब देखो किसी को आप कहेंगे ना हमें सत्य ज्ञान है, हमारे अंदर प्योरिटी है, तो वो क्या सोचेगा, ये अपना ढोल खुद ही पीटते रहते हैं, है ना। दुनिया में भी कहते हैं अपना ढोल खुद नहीं पीटना चाहिए, तो अपना ढोल खुद क्यों पीटना है? तो बाबा कहते हैं सत्यता की सभ्यता दिखाती है कि आपके अंदर कितनी धारणा है। कभी भी हमारा संकल्प बोल कर्म अमर्यादित ना हो, चाहे कैसी भी बात हो जाए, कोई कितनी भी आपको विघ्न डाले, कोई कितनी भी परेशानी आ जाए, शरीर की तकलीफ आ जाए, निंदा का पेपर आ जाए, अपमान का पेपर आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं किसी ने अपमान किया तो आप भी अपमान करने लग पड़ेंगे, किसी ने असभ्य बोल बोले तो आप भी उनके विरुद्ध बोलने लग पड़ेंगे। नहीं, उसके अंदर धारणा नहीं, आपके अंदर तो है ना। तो बाबा कहते हैं इस सत्यता की सभ्यता को नहीं खोना, क्योंकि हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य यहाँ पर कुछ नहीं है, हमारा लक्ष्य है बाबा के साथ सतयुग, है ना, बाबा की श्रीमत पर चलकर सतयुग के लायक बनना। और जो हम सत्यता और सभ्यता में स्थित होंगे तभी तो हम सत्य दुनिया के लायक बनेंगे, वरना क्या यहाँ टिट फॉर टैट देने के चक्कर में अपनी सभ्यता सारी ख़त्म हो जाएगी, फिर सतयुग में कैसे जाएंगे? वो तो सिविलाइज्ड वर्ल्ड है ना, वहाँ तो सभ्यता है, तो वहाँ कैसे जाएंगे? तो इसीलिए बाबा हमें कहते हैं अपनी सत्यता की सभ्यता अपनी चाल चलन में नहीं छोड़ना कभी। और फिर बाबा आज हमें कहते हैं पतित और पावन। आज सारी मुरली किसके बारे में है? कि बाबा हमें पावन बना रहे हैं। और पावन बनना माना पांचों विकारों से मुक्त होना। पावन बनना माना काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, पांचों छोड़ना, है ना। पावन बनना माना ये होता है। लेकिन मुझ-, सबसे पहला प्रश्न है, बाबा हमें रोज़ मुरली में कहते हैं, ऑलमोस्ट रोज़ ही मुरली में एक बार तो आता ही है कि ये पांच विकार ने पतित दुखी बनाया है, है ना। रोज़ ही रिवाइज होता है कि इन पांच विकारों ने हमें दुखी और पतित बनाया है। लेकिन जैसे बाबा हमें कहते हैं ना कि हम द्वापर युग से उल्टे लटके हुए थे, तो द्वापर युग से हमने क्या सीखा है? ये पांच विकार ही सुख का कारण है, है ना। द्वापर युग से हमने क्या सीखा है? काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार की पूर्ति होनी चाहिए, है ना। मनुष्य कभी-कभी तारीफ में ये भी कह देता है, इसको मैं कितनी भी गाली दे दूं ना, ये चुपचाप सुन लेता है, ये बड़ा अच्छा है।
है ना? व्यक्ति किसी की तारीफ में भी ऐसे कहता है, इनके ऊपर हम कितना भी गुस्सा करते हैं ना, ये चुपचाप सुन लेते हैं। अरे वो तो चुपचाप सुन लेते हैं, लेकिन आपका तो पाप बनता है ना, तो ये खुशखबरी थोड़ी हुई। <laughs> ये तो अच्छी बात नहीं है ना। कोई अगर आपकी आपकी डांट या क्रोध नहीं सुनता तो वो अच्छी बात होती, कोई सुनता है तो आप और ही क्रोधी होते जा रहे हैं, तो ये तो खुशखबरी नहीं हुई ना। लेकिन मनुष्य क्या सोचता है कि भगवान का शुक्र है, एक व्यक्ति तो है जिससे लड़ झगड़ सकते हैं, एक व्यक्ति तो है जिस पर क्रोध कर सकते हैं, या मेरा लोभ की पूर्ति हो रही है, या मोह की पूर्ति हो रही है, या काम विकार की पूर्ति हो रही है, या देह अहंकार की पूर्ति हो रही है, मुझे इतने लोग मान सम्मान दे रहे हैं, नमस्ते कर रहे हैं। मनुष्य तो द्वापर युग से यही सोचता है कि इन पांच विकारों की पूर्ति होना ही भाग्यवान आत्मा की निशानी है, है ना। लेकिन बाबा हमें कहते हैं कि ज्ञान ये है कि पांच विकार तुम्हें दुख देते हैं, ये काम क्रोध लोभ मोह अहंकार तुम्हें दुखी पतित बनाते हैं। लेकिन अपने दिल से हमें पूछना है कि क्या सच में हमें ये बात समझ आई है और हमारा लक्ष्य निर्विकारी बनने का हुआ है? क्योंकि लक्ष्य से लक्षण आते हैं। अब बाबा हमें कहते हैं कि योग की विधि से तुम पावन बन सकते हो, लेकिन अगर हम योग करते हुए मनसा ही ये रखते हैं कि मेरे काम विकार की पूर्ति हो, क्रोध की पूर्ति हो, लोभ की पूर्ति हो, जैसे भक्ति में रखते थे। भक्ति में क्या करते हैं, है ना, सोलह सोमवार करें शादी हो जाए। आ, और अगर हम योग भी वैसे ही कर रहे हैं कि हम योग करें और हमारे विकारों की पूर्ति हो, अब हंसने की बात नहीं, मेजॉरिटी वही कर रहे हैं, है ना। किसी की इच्छाओं की पूर्ति होनी चाहिए, किसी के मोह की पूर्ति होनी चाहिए, किसी के लोभ की पूर्ति होनी चाहिए, किसी को मान सम्मान चाहिए। तो सब क्या, सबका लक्ष्य क्या है? क्योंकि लक्ष्य से लक्षण आएंगे। अगर योग करते हुए भी हमारी मनसा में ये है कि विकार की पूर्ति के लिए हम योग कर रहे हैं, तो वो योग हमें पावन कैसे बनाएगा? भले हम ज्योति बिंदु बाबा से योग लगा रहे हैं, लेकिन हमारा तो लक्ष्य ही ठीक नहीं है। तो जैसा लक्ष्य है वैसे लक्षण आएंगे।
है ना। तो इसीलिए और योग कर रहे और पूरे दिन देख रहे, अच्छा आज पूरे दिन है ना किसी ने इंसल्ट नहीं की, thank you Baba, thank you, आज तो आपका मेरा योग सफल हो गया, है ना, मैं इतना योग कर रही हूँ ना तो आजकल मेरे को इंसल्ट के पेपर नहीं आ रहे। तो इसका मतलब तो हम उन पांच विकारों की पूर्ति के लिए योग लगा रहे हैं और हम बाबा को thanks कह करके हमें, हमें लग रहा है वही सिद्धि हमें मिल रही है। लेकिन बाबा कहते हैं कि पहले तुम्हें लक्ष्य समझ में आया है कि तिरसठ जन्म हम पतित बने हैं, अब हमें पावन बनना है और हमें बाबा को याद करना है आत्मा समझकर। क्यों? क्योंकि पावन बनना है। तो जब हम उस लक्ष्य के साथ योग करेंगे तब तो पावन बनेंगे। अब सात दिन की भट्टी बाबा ने कह दी, लेकिन सात दिन की भट्टी के पीछे जो मनसा है उसको भी तो देखें ना। सात दिन की भट्टी भी कर रहे हैं, लेकिन मनसा अगर पावन बनने की नहीं है तो कैसे बनेंगे? क्योंकि बिना लक्ष्य के तो कुछ भी नहीं होगा। तो इसीलिए बाबा कहते हैं विधि तो मैं दे रहा हूँ, लेकिन विधि के साथ लक्ष्य भी ठीक होना चाहिए। क्योंकि मेजॉरिटी को तो यही समझ नहीं आ रहा कि मुझे पावन बनना भी है, है ना, या पावन बनने का लक्ष्य भी नहीं रखा है। तो फिर जब पावन बनने का लक्ष्य नहीं है तो विधि भी जैसे उल्टा ही काम कर रही है, कोई उससे फ़ायदा नहीं हो रहा। तो बाबा कहते पहले तो ये समझो मुझे पावन बनना है और पावन बनने के लिए मुझे देह सहित देह के सब धर्मों संबंधों को भूल, अपने को आत्मा समझ, पतित पावन बाबा को याद कर अपनी पवित्र अवस्था को इमर्ज करना है। और जब उस लक्ष्य से योग करेंगे तो बाबा कहते पवित्र आत्मा तो कमाल कर सकती, सात दिन निरंतर योग की भट्टी में रहे तो कमाल कर सकते हैं। लेकिन हम अपने आप को पूछें हमारा लक्ष्य क्या है? क्या हमारी बुद्धि में बैठा है कि ये पांचों विकार नर्क का द्वार है? अच्छा, ओम शांति।